नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक व्यवसायिक अध्ययन भाग दो का अध्याय नौ, यानी व्यवसायिक वित्त का तीसरा भाग देखने जा रहे हैं। इसके पिछले दोनों भागों में आपने मेरे साथ व्यवसायिक वित्त के महत्व को, उसके अर्थ को, उसके अंदर आने वाले निर्णयों, प्रबंधन आदि सभी के बारे में विस्तार से चर्चा की है। अध्याय के पिछले भाग में हमने अंत में बात की थी पूंजी संरचना की। आपको याद होगा, मैंने बताया था कि पूंजी संरचना अर्थात व्यवसाय की पूंजी में ऋण और समता पूंजी का जो मिश्रण है, वह किसी भी व्यवसाय के लिए कितना जरूरी होता है। हर व्यवसाय को यह देखना होता है कि उसे अपनी कुल पूंजी में कितना हिस्सा ऋण का रखना है, वह कितना हिस्सा समता का रखना है, क्योंकि दोनों ही प्रकार के पूंजी स्रोतों के अपने ही फायदे और अपने ही कमियां हैं। हम इन दोनों ही प्रकार के निधि स्रोतों, ऋण और समता को निर्धारित करने में जो कारक हमें देखने चाहिए उन पर विस्तार में आगे चर्चा करेंगे। लेकिन पहले हम आज का यह भाग शुरू करेंगे एक बहुत ही रोचक उदाहरण के साथ। इस उदाहरण के माध्यम से हम यह देखेंगे कि कैसे कोई फर्म यह निर्णय लेती है कि उसे अपनी पूंजी में कितनी ऋण और कितनी समता की राशि रखनी चाहिए। यह भी समझने की कोशिश करेंगे कि यह निर्णय लेने के लिए हमें किन-किन बातों को देखना होता है, हमें लाभ का कितना महत्व देना है, हमें ऋण पर दिए जाने वाले ब्याज को कितना महत्व देना है। इसके लिए एक बिंदु, एक विषय वस्तु है जिसका हमें ज्ञान होना चाहिए, जिसे हम वित्तीय उत्तोलक कहते हैं। वित्तीय उत्तोलक दरअसल ऋण के समस्त पूंजी में अनुपात को कहा जाता है, यानी हमारी जो कुल पूंजी है उसमें जो ऋण का अनुपात है वह हमारे वित्तीय संरचना को उत्तोलक की भांति उठा सकता है, यानी बेहतर बना सकता है, या गलत ऋण की राशि उसे नीचे गिरा सकती है। तो वित्तीय उत्तोलक ऋण के अनुपात को दिखाता है और उसका हमारी वित्तीय संरचना पर प्रभाव बताता है। वित्तीय उत्तोलक की गणना ऋण बटे समता या ऋण बटे कुल पूंजी के अनुपातों के द्वारा भी की जा सकती है, जो कि हमने पिछले भाग में भी देखा था। यहां ऋण से अभिप्राय दीर्घकालीन बाहरी ऋणगत पूंजी से है, जबकि समता से अभिप्राय अंशधारियों द्वारा लगाई गई पूंजी से है। मैं जानता हूं ये तो आप पहले से ही जानते हैं। तो आइए अब देखते हैं कि वित्तीय उत्तोलक होता क्या है और कैसे कुल पूंजी में ऋण की राशि हमारे पूंजी संरचना को प्रभावित करती है। इसके लिए आपके सामने एक उदाहरण है जहां कंपनी की कुल निधि या कुल पूंजी 30 लाख रुपए की है, बाजार में ब्याज दर 10% वार्षिक है।
कर की दर 30 प्रतिशत है, जबकि कंपनी का ईबीआईटी यानी earning before interest and tax यानी ब्याज और कर से पहले का लाभ चार लाख रुपए का है। यह कंपनी की स्थिति है। अब इस परिस्थिति में कंपनी अपनी पूंजी में ऋण कितना रखेगी, इसका कंपनी के अंशधारियों पर क्या असर पड़ेगा उसे हमें देखना है। तो इसके लिए हमने तीन परिस्थितियाँ ली। पहली परिस्थिति जहाँ पर कोई ऋण नहीं है, यानी पूरी की पूरी तीस लाख रुपए की पूंजी समता के द्वारा प्राप्त की गई है। दूसरी परिस्थिति जहाँ पर कंपनी के पास दस लाख रुपए का ऋण है, यानी बाकी का बीस लाख समता से आया। वह तीसरी परिस्थिति में कंपनी के पास बीस लाख रुपए का ऋण है, यानी बाकी का दस लाख समता से आया। तो आइए अब देखते हैं कि तीनों परिस्थितियों में अंशधारियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। यदि हम पहली परिस्थिति को देखें, चार लाख रुपए के लाभ में से सबसे पहले हम ब्याज यानी इंटरेस्ट को हटाएँगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पर कोई ऋण ही नहीं था तो ब्याज भी नहीं होगा। तो यानी कि अर्निंग बिफोर टैक्स यानी ब्याज को हटाने के बाद कर से पहले का लाभ जो है वो सेम एक जैसा रहा चार लाख रुपए का। अब इसमें से हम कर को घटाएँगे, तीस प्रतिशत की दर से चार लाख रुपए पर कर की राशि आएगी एक लाख बीस हजार रुपए। उसको घटाने के बाद कर के बाद का लाभ ईएटी अर्निंग आफ्टर टैक्स दो लाख अस्सी हजार रुपए का आया। अब यह कर के बाद का लाभ है तो इसका पूरा हक अंशधारियों का है। यह लाभ यदि हम अंशधारियों में बांट दें तो प्रत्येक अंश पर कितना लाभ मिलेगा, इसके लिए हम ईपीएस निकालते हैं, अर्निंग पर शेयर यानी आय प्रति अंश। अब कंपनी के पास 30 लाख रुपए के अंश हैं, मान लेते हैं कि प्रत्येक अंश का मूल्य दस रुपए है, तो इस प्रकार तीन लाख अंशों की संख्या हो गई। अब यदि दो लाख अस्सी हजार रुपए के लाभ को हम तीन लाख अंशों से विभाजित करें तो हमें मिलेगा ईपीएस, और जो कि आएगा शून्य दशमलव नौ तीन। यानी इस स्थिति में प्रत्येक अंश पर तिरानवे पैसे का लाभ प्राप्त होगा। यानी यदि आप कंपनी के अंशधारक हैं और आपके पास दस अंश हैं तो आपको उस पर नौ रुपए तीस पैसे का लाभ प्राप्त होगा। अब दूसरी स्थिति पर आते हैं। यहाँ कंपनी के पास दस लाख रुपए का ऋण था तो उसके ऊपर दस प्रतिशत की दर से एक लाख रुपए का ब्याज देना पड़ेगा। अब चार लाख में से एक लाख रुपए का ब्याज घटाएँ तो हमारे पास लाभ बचा तीन लाख। उसके ऊपर तीस प्रतिशत का कर लगाएँ तो नब्बे हजार का कर घटा के बचा दो लाख दस हजार रुपए। अब हमारे पास करों के बाद का लाभ है दो लाख दस हजार रुपए। इसको यदि हम अंशों से डिवाइड करें तो इस बार हमें प्राप्त होगा एक दशमलव ज़ीरो पांच का ईपीएस, क्योंकि इस बार हमारे पास अंश है दो लाख, क्योंकि तीस लाख रुपए की कुल पूंजी में से दस लाख रुपए तो ऋण से आए थे, तो बाकी के बीस लाख रुपए अंशों के होंगे। दस रुपए का एक अंश, तो अंशों की संख्या हो गई दो लाख। दो लाख दस हजार रुपए के लाभ को दो लाख अंशों से विभाजित करके हमें प्राप्त हुई एक दशमलव शून्य पांच रुपए की ईपीएस राशि, यानी प्रत्येक अंश पर लगभग एक रुपए का लाभ प्राप्त होगा। इसी प्रकार यदि आप तीसरी स्थिति को देखें, जहां पर कंपनी ने तीस लाख रुपए की पूंजी में से बीस लाख रुपए ऋण से प्राप्त किए हो, तो ऐसे में दो लाख का ब्याज भरने के बाद दो लाख रुपए का लाभ बचेगा। उसमें फिर आप कर भरेंगे तीस प्रतिशत, तो साठ हजार का कर, उसे घटाकर लाभ बचा एक चालीस। लेकिन यहां पर अब कंपनी के पास अंश केवल दस लाख रुपए के हैं, तो अंशों की संख्या हो गई एक लाख रुपए। यदि हम एक लाख चालीस हजार रुपए की लाभ राशि को अंशों की संख्या से विभाजित करें तो हमें ईपीएस प्राप्त होगा एक दशमलव चार शून्य। अब यहां विश्लेषण करने की बात यह है कि जैसे जैसे कंपनी अपनी पूंजी में ऋण की मात्रा को बढ़ाती गई, आप देखें ईपीएस की मात्रा बढ़ती गई, यानी प्रत्येक अंश होने वाले लाभ की मात्रा बढ़ती गई। यानी हम कह सकते हैं कि ऋण बढ़ने से फायदा किसे हुआ? जो भी अंशधारी थे उन्हें हुआ, उनका प्रति अंश लाभ ईपीएस बढ़ते गया। यानी यह कहा जा सकता है कि यदि कंपनी अपने पूंजी में ऋण की मात्रा को अधिक रखेगी तो उसका उतना ही अधिक फायदा अंशधारियों को होगा। इसे ही हम वित्तीय उत्तोलक कहते हैं कि ऋण की मात्रा को बढ़ाकर अंशधारियों को फायदा पहुंचाना। लेकिन ऐसा तब होगा जब कंपनी के पास पर्याप्त लाभ है। यदि हम एक दूसरी परिस्थिति लें जहां सब कुछ पहले जैसा रखें, सिर्फ लाभ की राशि को कम कर दें। पहले उदाहरण में लाभ की राशि चार लाख थी, अब हम यदि दूसरे उदाहरण को लें जहां पर लाभ की राशि यानी ईबीआईटी, कर और ब्याज से पहले का लाभ दो लाख कर दें, तब देखिए क्या होता है। आपके सामने जो उदाहरण है वहां वही गणना हमने फिर से की है, लेकिन पहली स्थिति में इस बार ईपीएस आया शून्य दशमलव चार सात, दूसरी स्थिति में ईपीएस आया शून्य दशमलव तीन पांच, जबकि तीसरी स्थिति में कोई भी ईपीएस नहीं आया, क्योंकि तीसरी स्थिति में कंपनी के पास दो लाख रुपए का जो लाभ था उस पर कंपनी को ब्याज देने में ही दो लाख लग गए, क्योंकि तीसरी स्थिति में कंपनी के पास बीस लाख रुपए का ऋण था जिस पे दस प्रतिशत के दर से दो लाख का ब्याज बना, तो उसके बाद कोई लाभ बचा ही नहीं, तो ईपीएस भी कुछ नहीं आया। यानी यहाँ पर हम देखते हैं कि जैसे जैसे हमने ऋण को बढ़ाया है, ईपीएस यानी प्रति अंश लाभ उल्टा घटते गया। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि कंपनी को लाभ ही पर्याप्त नहीं था। दोनों उदाहरणों का सार यह निकल कर आता है कि यदि कंपनी की स्थिति अच्छी है, कंपनी के पास लाभ अच्छा है, तो कंपनी ऋण की मात्रा को बढ़ाने का सोच सकती है। इसके लिए कंपनी को लाभ के अनुपात को ब्याज दर की राशि से तुलना करनी पड़ती है। पहले उदाहरण में कंपनी की जो कुल पूंजी थी, जो कुल निवेश था तीस लाख रुपए का, उस पर कंपनी ने चार लाख रुपए का लाभ कमाया, जो कि करीब तेरह प्रतिशत का आता है, जो कि ब्याज दर के दस प्रतिशत की राशि से अधिक था। यानी लाभ का दर, जिसे हम निवेश पर प्रतिफल दर भी कहते हैं, वो ब्याज दर से अधिक था। दूसरे उदाहरण में कंपनी का दो लाख रुपए का लाभ यदि आप निवेश पर प्रतिफल अनुपात से निकालें, जिसमें आप दो लाख के लाभ को ऊपर रखें, पूंजी यानी तीस लाख को नीचे रखें, तो प्रतिशत आएगा करीब छह से सात दस प्रतिशत के बीच में। यहाँ पर ब्याज दर है दस प्रतिशत और लाभ है छह सात प्रतिशत का, यानी हमें ब्याज दर से कम लाभ हो रहा है। ऐसे में यदि हम ऋण को बढ़ाते हैं तो हमारे अंशधारियों को उल्टा नुकसान होगा। तो अब नतीजा यह निकल कर आता है कि यदि कंपनी की स्थिति इस प्रकार की है कि उसके लाभ का दर यानी निवेश पर प्रतिफल दर ब्याज दर से अधिक है, तो उसे अपनी पूंजी में समता के मुकाबले ऋण अधिक रखना चाहिए। इससे फायदा अंत में समता अंशधारकों को ही होगा। और यदि कंपनी की निवेश पर प्रतिफल दर ब्याज दर से कम है तो उसे पूंजी में ऋण को कम रखना चाहिए ताकि अंशधारकों को नुकसान ना हो। यह दोनों बातें अंततः हमारे प्रारंभिक उद्देश्य से जुड़ी हुई हैं। हमें अपना वित्तीय प्रबंधन इस प्रकार करना होता है कि उससे हमारे अंशधारकों को अंततः संपदा में वृद्धि होकर मिले, जो कि हमारे वित्तीय प्रबंधन का प्रमुख उद्देश्य है। तो आशा करता हूं इन उदाहरणों से आप यह समझ पाए होंगे कि एक कंपनी को अपनी पूंजी में कब ज्यादा ऋण रखना है और कम कब रखना है। अब आइए इसी बात को और मजबूत करने के लिए और अपनी समझ को और विकसित करने के लिए पूंजी संरचना को प्रभावित करने वाले कुछ मुख्य कारकों पर चर्चा करें। सबसे पहला कारक है रोकड़ प्रवाह स्थिति। यदि एक कंपनी के पास रोकड़ प्रवाह अच्छा है, यानी हमारे पास कैश का फ्लो अच्छा है, हमें नगद की रोकड़ की दिक्कत नहीं होती, तो ऐसे में हम ऋण रखने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि ऋण रखने पर एक तो हमें सालाना ब्याज भुगतान के लिए पैसों की आवश्यकता पड़ेगी और फिर आगे जाके ऋण को भुगतान करने के लिए भी पैसे चाहिए होंगे। ऐसे में यदि हमारे पास रोकड़ की स्थिति नहीं है अच्छी, हमारे पास कैश ही नहीं है, तो हम ऋण के बारे में सोच भी नहीं सकते। यदि कैश की स्थिति अच्छी है तो हम ऋण रखने का सोचेंगे। दूसरा कारक, ब्याज आवरण अनुपात आईसीआर यानी इंटरेस्ट कवरेज रेशो। ब्याज आवरण अनुपात से तात्पर्य है कि कंपनी का ब्याज तथा कर काटने से पूर्व का जो लाभ है वह ब्याज की मात्रा से कितने गुना अधिक है, यानी जो हमें ब्याज देना है उसे देने के लिए जो लाभ हमें चाहिए, क्या हमारे पास वह लाभ पर्याप्त है?
इसके लिए हम एक अनुपात का सहारा लेते हैं। इस अनुपात का सूत्र है EBIT, यानी ब्याज और कर से पहले का लाभ बटे ब्याज। इसके अनुसार हम यह देख पाएँगे कि जितना हमें ब्याज भरना है उसके कितने गुना हमारे पास लाभ है। जितना अधिक यह अनुपात उतनी अधिक हमारी स्थिति, यानी यदि हमारा यह अनुपात अच्छा है तो हमें यह पता लग जाएगा कि हम ब्याज आसानी से भर पाएँगे, तो हमें ऋण रखने में भी कोई समस्या नहीं होगी। जबकि यदि यह अनुपात कम है तो हमें ब्याज देने में दिक्कत होगी, तो हमें ऋण से बचना चाहिए। इसके अलावा एक और अनुपात है जो है निवेश पर आय, जिसकी मैंने पहले भी चर्चा की कि हमारी निवेश पर कितनी आय हमें मिल रही है, वो बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। यदि हमारी निवेश पर आय कम है और ब्याज दर अधिक है तो हमें ऋण से बचना चाहिए। इसके अतिरिक्त ऋण की लागत भी हमें देखनी होगी, क्योंकि ऋण जब हम लेते हैं तो ऋण पर हमें ब्याज देना पड़ता है। वह ब्याज यदि बहुत अधिक है तो उस ब्याज दर से बचने के लिए हम ऋण को कम रखेंगे, लेकिन यदि ऋण की लागत कम है, ब्याज कम देना पड़ रहा है, तो हमें ऋण जारी करने में भी कोई दिक्कत या समस्या नहीं आएगी। इसी से जुड़ा एक महत्वपूर्ण कारक है कर की दर। कर की दरों का ध्यान इसलिए रखना चाहिए क्योंकि ऋण पर जो हम ब्याज देते हैं वह ब्याज हमारे कर को कम करने में सहायता करता है, क्योंकि उस ब्याज को एक खर्च के रूप में दिखाकर हम कर के लिए उपलब्ध राशि को कम कर सकते हैं, जिससे हमें कर का भुगतान कम करना पड़ेगा। तो यदि करों की दर अधिक है तो इसका अर्थ यह हुआ कि हम जितना ब्याज देंगे हमें उतना अधिक कर बचाने में सहायता मिलेगी, तो हमें अपने पूंजी में ऋण को रखने में समस्या नहीं होगी। करों की दर कम होने पर हमें ऋण को कम रखना चाहिए। इसके अतिरिक्त प्रवर्तन लागत, प्रवर्तन लागत यानी कोई भी पूंजी जारी करने की, उसे प्राप्त करने की लागत। सामान्यतः यह पाया गया है कि यह लागत समता में अधिक होती है। तो यदि हम इस लागत से बचना चाहते हैं तो हम समता राशि को कम और ऋण की राशि को अधिक रखेंगे। फिर आता है जोखिम। हर व्यवसाय को अपने सभी निर्णयों में जोखिम का ध्यान रखना होता है, तो वित्तीय निर्णय भी उससे क्यों बचे। जोखिम बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। जोखिम में हम दो तरह के जोखिम देखते हैं। पहला वित्तीय जोखिम। वित्तीय जोखिम से तात्पर्य उस अवस्था से है जब कोई कंपनी अपने निश्चित वित्तीय व्ययों यानी ब्याज का भुगतान करने में असमर्थ है। यानी यदि हम ऐसे स्थिति में हैं जहाँ हमें जोखिम है कि हम वित्त पर ब्याज भी नहीं दे पाएँगे, तो यह जोखिम भरी स्थिति कहलाएगी। इन वित्तीय जोखिमों के अतिरिक्त व्यवसायों को संचालन जोखिम भी होता है, जिन्हें हम व्यावसायिक जोखिम के नाम से जानते हैं।
इसका अर्थ होता है कि हम अपने व्यवसाय के अन्य खर्चे, जो अन्य स्थिर खर्चे हैं, उन्हें हम दे पाएँगे कि नहीं। कुल जोखिम दोनों प्रकार के जोखिमों को मिलाकर बनता है। यदि किसी फर्म की व्यवसायिक जोखिम दर नीची है तो हम ऋण का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन यदि हमारे व्यवसायिक जोखिम पहले से अधिक है, उस पर हम यदि वित्तीय जोखिम भी डाल दें तो वो दोहरा जोखिम हमारे व्यवसाय के लिए सही नहीं रहेगा। इसके अतिरिक्त लचीलापन भी देखना पड़ेगा। यदि किसी फर्म ने पहले से ही बहुत ऋण ले लिया है तो उसके पास वो लचीलापन कम हो जाता है। अब हम और अधिक ऋण लेने की स्थिति में नहीं रहेंगे, ना ही हमें बाजार से अधिक ऋण मिलेगा क्योंकि हमने पहले से ही काफी ऋण ले लिया है। जबकि यदि हमने पहले से कम ऋण लिया हुआ है तो हम अधिक ऋण की तरफ जा सकते हैं। ये कुछ मुख्य बिंदु थे जिनका ध्यान रखते हुए हमें पूंजी संरचना का ध्यान रखना होता है। मैं आशा करता हूं इससे आपको पूंजी की संरचना के बारे में समझने में बहुत सहायता मिली होगी। अब आगे हम बात करेंगे कि इस पूंजी का जब हम इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि हमने निवेश निर्णय में देखा था, तो स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी इन दोनों में कितना निवेश करना है यह कैसे निर्धारित किया जाए। हमने देखा था कि जो पूंजी हम मशीनों या स्थिर संपत्तियों में लगाते हैं वो स्थायी पूंजी कहलाती है। वह जो पूंजी हम अपने व्यवसाय के दिन प्रतिदिन के कार्यों में, नकद में, स्टॉक में, देनदारों में लगाते हैं, उन्हें हम कार्यशील पूंजी कहते हैं। दोनों पूंजियों का निर्धारण करना सही तरीके से अनिवार्य है। कहीं किसी एक पे ज्यादा पूंजी ना लग जाए और कहीं किसी में बहुत कम ना हो, यह हमारे व्यवसाय के लिए बहुत नुकसानदायक हो सकती है। तो आइए अब चर्चा करते हैं ऐसे कुछ कारकों पर जो हमें यह बताएंगे कि हमें कितनी स्थायी पूंजी रखनी है वह कितनी कार्यशील पूंजी। यदि हम पहले स्थायी पूंजी के प्रभावित करने वाले कारकों की बात करें तो सबसे पहला कारक है व्यवसाय की प्रकृति। यदि हमारा व्यवसाय केवल लेन देन करने का व्यवसाय है, जहां पर हमें उत्पादन नहीं करना, निर्माण नहीं करना, केवल वस्तुएं खरीद कर बेचना है, तो ऐसे में हमें स्थायी पूंजी कम चाहिए होगी क्योंकि हमें मशीनों की आवश्यकता नहीं होगी। जबकि निर्माण संगठन के मामले में जो निर्माण करते हैं उनको अधिक स्थायी पूंजी चाहिए होती है। दूसरा कारक संक्रिया का स्तर या संचालन का स्तर है। यदि हमारा व्यवसाय एक बड़े स्तर पर चलता है, हम बहुत बड़े स्तर पर उत्पादन करते हैं या लेन देन करते हैं, तो उसके लिए हमें ज़्यादा जगह, ज़्यादा अन्य पूंजियों की आवश्यकता पड़ेगी, तो हमारी स्थायी पूंजी अधिक लगेगी। लेकिन यदि हमारे व्यवसाय छोटे स्तर का है, हमारे बिक्री की दर, हमारा व्यवसाय कम स्तर पर होता है, तो ऐसे में हमें पूंजी भी कम लगानी पड़ेगी। तीसरा बिंदु तकनीक का विकल्प है।
अब हम जानते हैं कि व्यवसाय के लिए दो प्रकार की तकनीकें होती हैं, पूंजी प्रधान तकनीक व श्रम प्रधान तकनीक। यदि कोई व्यवसाय पूंजी प्रधान तकनीक को चुनता है तो वहाँ पर उसे अधिक लागत लगेगी, क्योंकि उसमें फिर अधिक मशीनों की आवश्यकता पड़ती है। यदि कोई व्यवसाय पूंजी प्रधान तकनीक को चुनता है तो उसमें स्थायी पूंजी की आवश्यकता अधिक होगी, जबकि यदि कोई व्यवसाय श्रम प्रधान तकनीकों को लेकर काम करता है तो उस पर मशीनों आदि की आवश्यकता कम होने के कारण स्थायी पूंजी भी कम लगेगी। इसके अतिरिक्त तकनीकी उत्थान यानी तकनीक में सुधार, यदि कोई व्यवसाय ऐसे मशीनों या ऐसी तकनीक का प्रयोग करके काम करता है जो बहुत जल्दी ही अप्रचलित हो जाती है, पुरानी हो जाती है या आउटडेटेड हो जाती है, तो उसे अपनी तकनीक या मशीनों का शीघ्र ही प्रतिस्थापन करना पड़ता है। उसे बार-बार नई तकनीकें लगानी पड़ती है, नई मशीनें लगानी पड़ती है। ऐसे व्यवसाय में स्थायी पूंजी स्वाभाविक रूप से अधिक लगेगी। जबकि अगला बिंदु विकास की बात करता है। यदि कोई व्यवसाय विकास की ओर प्रेरित है, वह अपने व्यवसाय को अधिक से अधिक ऊंचाई पर ले जाने की ओर अग्रसर है, तो ऐसे में विकास करने के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता पड़ती है। हमें अधिक मशीनें, बड़ा स्तर, ये सब चाहिए होगा, जिसमें स्थायी पूंजी भी अधिक लगेगी। इसी प्रकार यदि कोई व्यवसाय विविधीकरण की ओर अग्रसर है, यानी यदि हम अपने व्यवसाय में विविधता लाना चाहते हैं, मान लीजिए हम कोई नए उत्पाद की श्रृंखला शुरू करना चाहते हैं या हम नई ब्रांच खोलना चाहते हैं, नए प्रकार के क्षेत्र में जाकर व्यवसाय करना चाहते हैं, तो ऐसी विविधता लाने के लिए हमें स्वाभाविक रूप से स्थायी पूंजी, मशीनों, नई फैक्ट्री आदि की आवश्यकता होगी, जिसमें स्थायी पूंजी की आवश्यकता अधिक होगी। इसके अतिरिक्त वित्तीय विकल्प, यानी यदि हमें कोई मशीन चाहिए, मान लीजिए उस मशीन को खरीदने के लिए हमारे पास सामान्यतः दो विकल्प होते हैं, या तो हम सारा पैसा खुद लगाएँ या हम उसे किश्तों पर या पट्टेदारी पर लें। यदि हमारे पास पट्टे का विकल्प है, यानी हम किश्तों आदि पर ले सकते हैं, तो फिर हमें एक मुश्त बहुत बड़ी राशि का भुगतान नहीं करना पड़ेगा। ऐसे में हमारी स्थायी पूंजी कम लगेगी। लेकिन यदि हमारे पास ऐसे वित्तीय विकल्प नहीं है तो हमें बड़ी-बड़ी मशीनें खुद खरीदनी पड़ेंगी और ऐसे में हमें अधिक स्थायी पूंजी लगानी पड़ेगी। इसी प्रकार सहयोग का स्तर भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है। कई बार कुछ कंपनियाँ अपनी स्थायी पूंजी जैसे कुछ मशीनों आदि को मिलकर खरीद लेती हैं या मिलकर इस्तेमाल करती हैं। ऐसे में प्रत्येक कंपनी द्वारा लगने वाली राशि कम हो जाती है। जैसे कि कई बार ऐसा पाया गया है कि कुछ बैंक अपने एटीएम आपस में साझा करते हैं, एक ही एटीएम से अलग-अलग बैंक काम कर सकते हैं, तो ऐसे में उनकी उस एटीएम को स्थापित करने में लगने वाली राशि भी कम लगेगी। तो यदि ऐसा सहयोग संभव है तो हमें स्थायी पूंजी कम लगानी पड़ेगी, नहीं तो स्थायी पूंजी में निवेश अधिक करना पड़ेगा।
तो इस प्रकार इन सभी कारकों का ध्यान रखते हुए हम यह निर्धारित करते हैं कि हमें अपनी स्थायी पूंजी में कितना पैसा लगाना है, इसमें निवेश अधिक होगा या कम होगा। ठीक उसी प्रकार हमें कार्यशील पूंजी का भी ध्यान रखना होता है। जैसे कि मैंने कहा, कार्यशील पूंजी में रोकड़, विक्रय योग्य प्रतिभूतियाँ, प्राप्य बिल, देनदार आदि आते हैं। हमने इन चीजों में कितना पैसा लगाया हुआ है, हमारे स्टॉक में कितना पैसा लगा हुआ है, यह हमारी कार्यशील पूंजी कहलाती है। कार्यशील पूंजी में बहुत ज्यादा पैसा लगाना भी व्यर्थ होता है, क्योंकि यदि हमारे पास स्टॉक, रोकड़ आदि बहुत ज्यादा पड़ा है और उसका उपयोग नहीं हो रहा है तो वो व्यवसाय की अकुशलता को दर्शाएगा। बहुत कम पूंजी होगी तो हमें अपने दैनिक कार्यों में भी दिक्कत आएगी, इसलिए इसका भी एक संतुलन बना लेना अनिवार्य है। तो हमें यह देख लेना चाहिए कि किन बातों पर यह निर्भर करेगा कि कार्यशील पूंजी कितनी होगी। इसमें भी सबसे पहला बिंदु व्यावसायिक प्रकृति का है। जो व्यवसाय निर्माण के कार्य में होते हैं उन्हें कच्चा माल, स्टॉक आदि अधिक रखना होता है, इनमें कार्यशील पूंजी भी फिर अधिक चाहिए होती है। जबकि इसके विपरीत जो व्यवसाय केवल लेन देन करते हैं वहां तुलनात्मक रूप से कार्यशील पूंजी कम लगती है। फिर दूसरा बिंदु भी सेम है, संचालन का स्तर। यदि हम छोटे स्तर पर व्यवसाय कर रहे हैं तो हमें कार्यशील पूंजी भी कम रखनी पड़ेगी, लेकिन बड़े स्तर पर व्यवसाय करने के लिए कार्यशील पूंजी की आवश्यकता भी अधिक होती है। अगला बिंदु है व्यवसायिक चक्र का। व्यवसायिक चक्र की विभिन्न दशाएँ भी एक फर्म की कार्यशील पूंजी निर्धारित करती हैं। यदि हमारे व्यवसाय में उत्कर्ष का समय चल रहा है, यानी हमारी बिक्री और उत्पादन दोनों अधिक हो रही हैं, तो ऐसे में हमें कार्यशील पूंजी भी अधिक रखनी होगी। लेकिन यदि आर्थिक मंदी चल रही है, हमारी बिक्री नहीं हो रही, सामान नहीं बिक रहा, उत्पादन कम है, तो कार्यशील पूंजी भी कम रखनी होगी। इसी प्रकार हर व्यवसाय का उत्पादन चक्र भी देखना होता है। जहाँ व्यवसायिक चक्र पूरे अर्थव्यवस्था से जुड़ा हुआ है तो उत्पादन चक्र एक व्यवसाय विशेष के लिए होता है। हर व्यवसाय को कच्चे माल को प्राप्त करने से लेकर उसे पक्के माल में परिवर्तित करके बेचने तक कुछ समय लगता है, जो कि अलग-अलग व्यवसायों में अलग हो सकता है। इस समय को ही हम उत्पादन चक्र कहते हैं। यदि किसी व्यवसाय का उत्पादन चक्र लंबा है, उसे कच्चे माल को खरीद कर उसे बनाकर बेचने में समय ज्यादा लगता है, तो उसे अधिक माल खरीद कर रखना पड़ेगा और ऐसे में कार्यशील पूंजी भी अधिक चाहिए होगी। जबकि यदि उत्पादन चक्र छोटा है तो कार्यशील पूंजी भी कम चाहिए होगी। अगला बिंदु है उधार विक्रय की सुविधा। यदि हम अपने ग्राहकों को लंबे अवधि के लिए उधार दे देते हैं, यदि हमारी नीति अधिक उधार विक्रय करने और थोड़ा समय अधिक देने की है, तो ऐसे में आज हमने उत्पादन किया, उस पर हमने कच्चा माल लगाया, निवेश किया और हमने वो सामान अपने ग्राहकों को बेचा, लेकिन वहाँ से हमें पैसे आज नहीं मिलेंगे।
तो अगला उत्पादन करने के लिए हमें अपने पास से और पैसे लगाने पड़ेंगे, यानी जितना अधिक हम उधार बेचेंगे उतना हमें कार्यशील पूंजी अधिक लगानी पड़ेगी। जबकि यदि उधार कम है या उसकी अवधि कम है तो कार्यशील पूंजी भी कम लगानी पड़ेगी। इसके विपरीत उधार क्रय सुविधा, यानी हमें अपने सप्लायर्स यानी पूर्ति कारकों से कितना उधार समय मिलता है। यदि हम उधार में अपने कच्चे माल आदि को क्रय कर पाते हैं तो हमें ज्यादा पैसा लगाने की चिंता नहीं होगी। हम उधार खरीदेंगे, बेचेंगे, जब पैसा आएगा तब अपने सप्लायर को पेमेंट करेंगे। यानी यदि उधार क्रय की सुविधा उपलब्ध है तो हमें निवेश कम करना पड़ेगा, कार्यशील पूंजी कम लगानी पड़ेगी। इसके अतिरिक्त संचालन कार्य कुशलता, यानी कोई व्यवसाय अपने व्यवसाय में कितनी कुशलता से संचालन कर रहा है। यदि हम अपना व्यवसाय अच्छे तरीके से चला रहे हैं तो हम वेस्टेज यानी व्यर्थ भी कम करेंगे, हम अपने कच्चे माल आदि को अच्छे से प्रबंधित करेंगे, हम देनदारों से जल्दी पैसा प्राप्त कर पाएँगे। ऐसे में हमारे कार्यशील पूंजी की आवश्यकता कम रहेगी। लेकिन यदि हम कुशल नहीं है तो हमारे पास व्यर्थता ज्यादा होगी और ज्यादा पैसे लगा के रखने पड़ेंगे। इसके अतिरिक्त कच्चे माल की उपलब्धता, यदि कच्चा माल आसानी से प्राप्त हो सकता है तो हमें बहुत ज्यादा कच्चा माल खरीद के रखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और ऐसे में कार्यशील पूंजी कम लगेगी। जबकि इसके विपरीत यदि हम ऐसे क्षेत्र में हैं जहाँ कच्चा माल जल्दी नहीं मिलता तो आपको पहले से ही बहुत सारा स्टॉक रखना होगा जिसमें आपको अधिक पूंजी लगानी पड़ेगी। अंत में विकास प्रत्याशा, यानी यदि हम आगे विकास करना चाहते हैं तो हमें अपने उत्पादन को बढ़ा कर रखना होगा और बढ़ाते जाना होगा। हमें अपने ग्राहकों को खुश रखना होगा। हम यह सुनिश्चित करना चाहेंगे कि हमारे बिक्री में ग्राहकों के लिए सामान की उपलब्धता में कभी कमी ना आए। इन सब के लिए हमें अपने स्टॉक में व अन्य कार्यशील पूंजियों में अधिक निवेश करना होगा। तो यदि विकास करना है तो निवेश भी अधिक करना होगा। तो बच्चों, इस प्रकार हमने कार्यशील पूंजी से जुड़े हुए कुछ कारक देखे और हमने यह समझा कि कैसे कार्यशील पूंजी निर्धारित करने के लिए भी इतना कुछ हमें सोचकर चलना पड़ता है। यह सब देखकर और आज के इस पूरे भाग को पढ़कर आप यह तो समझ गए होंगे कि वित्त का प्रबंधन, उससे जुड़े निर्णय, चाहे वो पूंजी से जुड़े निर्णय हो या निवेश से जुड़े निर्णय, ये बहुत सरल नहीं होते। इनके लिए बहुत सारी बातों का हमें ध्यान रखना होता है और बहुत सोच समझकर ये कदम उठाने पड़ते हैं। मैं आशा करता हूं कि ये जो पूरा अध्याय हमने आपको पढ़ाया, इससे आपकी व्यावसायिक वित्त के बारे में ना केवल समझ बढ़ी होगी, बल्कि आपको यह रोचक भी लगा होगा कि कैसे एक व्यवसाय अपने वित्त को इतनी सारी बातों का ध्यान रखते हुए प्रबंधित करता है या मैनेज करता है। इस अध्याय के तीनों भागों में हमने व्यावसायिक वित्त के अर्थ, महत्व, उसके निर्णयों, नियोजन आदि से लेकर पूंजी संरचना व पूंजी के निवेश से जुड़े कारकों पर विस्तार में चर्चा की है। मैं आशा करता हूं कि यह पूरा अध्याय आप अच्छे से समझ पाए होंगे। आज के इस भाग में व इस अध्याय में इतना ही। धन्यवाद।